ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। भारत के भविष्यफल और भारत की कुंडली की हम बात कर रहे हैं, तो अब रुख करते हैं आचार्य पवन जी का और भारतवासियों के राशिफल की बात कर लेते हैं कि जो स्थितियां बन रही हैं भारत की कुंडली से क्या किसको फायदा मिलने वाला है और जो समसामयिक योग बन रहे हैं उससे क्या मिलने वाला है। आचार्य पवन जी, संक्षेप में राशियों के फल आप बता दीजिए कि भारतवासियों को क्या मिलने जा रहा है आगे, जो वक्त बदल रहा है।
देखिए, ग्रहों का जो योग संयोग बना हुआ है संपूर्ण भारतवासियों के लिए यह चिंता का विषय तो है ही।
जी
जैसा कि कहा गया कि अगर जिस राशि पर ग्रहण लगा हो और उसे शुभ ग्रह देखता हो तो उसके दोष में कमी आती है, लेकिन उस ग्रहण बिल्कुल, लेकिन उस ग्रहण को पापक ग्रह देखता हो तो अहित करता है।
जी, मेष से शुरू करते हैं आचार्य जी, मेष पर क्या परिणाम रहेगा? जी
तो हम आते हैं विशेष करके राशियों पर और मेष से हम शुरू करते हैं।
जी,
प्रथम राशि है ये मेष राशि, जिसका स्वामी होता है मंगल। मंगल जो मेष राशि है, इन जातकों के लिए यह ग्रहण जो है तृतीय भाव में लगने के कारण स्त्री को देने वाला होगा। कुल मिलाकर के लाभ का योग लेके आ रहा है मेष राशि वाले जातकों के लिए।
वृष वालों का क्या होगा?
अगर दूसरी राशि वृष राशि की हम बात करें तो यह ग्रहण वृष राशि वालों के लिए द्वितीय भाव में यह ग्रहण लग रहा है।
जी
द्वितीय भाव होता है धन का, कुटुंब का, संचित धन का, नेत्र का, यानी कि धन की पीड़ा, धन की चिंता, संचित धन में हानि, वाक दोष, वाणी का दोष, कुटुंब का भय, इस तरह के योग लेकर यह ग्रहण आ रहा है।
जी।
और अगर इसी क्रम में हम तीसरी राशि की बात करते हैं, मिथुन राशि। मिथुन राशि यानी कि इसी राशि के ऊपर यह ग्रहण लग रहा है और यह जहां ग्रहण लग रहा है यह मिथुन राशि वालों के लिए अच्छा योग संयोग लेकर के नहीं आ रहा है। इनके लिए चोट चपेट, एक्सीडेंट, चीड़फाड़, ऑपरेशन इत्यादि का योग लेकर के ये ग्रहण आ रहा है। यानी कि शारीरिक, वाचिक, मानसिक यह घात का योग लेकर के ग्रहण आया हुआ है मिथुन राशि वालों के लिए। इन राशि वालों को विशेष सावधानी रखने की जरूरत है।
जी।
चौथी राशि कर्क राशि। कर्क राशि की अगर हम बात करें तो कर्क राशि वाले जातकों को यह ग्रहण व्यय भाव में लगने के कारण व्ययाधिक्य यानी अप्रत्याशित धन की हानि का योग लेकर यह ग्रहण आया हुआ है। यानी कि बाहरी संबंध भी बिगड़ सकते हैं, वाद विवाद की स्थिति बाहरी संबंधों में बन सकती है। जातक को नेत्र पीड़ा भी संभव है, इसलिए कर्क राशि वाले जातकों के लिए भी सावधानी बरतने की जरूरत है।
जी।
इसी क्रम में अगर हम बात करते हैं सिंह राशि, सिंहस्याधिपति सूर्य, सिंह राशि का स्वामी सूर्य होता है और सूर्य के ऊपर ही ग्रहण लगा हुआ है, तो कुल मिलाकर इनको सूर्य की उपासना करनी चाहिए। लेकिन चूंकि एकादश भाव में यह ग्रहण लग रहा है तो शास्त्रों में बताया गया है कि अगर 11वें भाव में ग्रहण लग रहा हो तो यह जो है लाभ का योग लेकर के आया हुआ है।
जी
अप्रत्याशित धन लाभ मिल सकता हुआ, रुका हुआ धन मिल सकता है और कुल मिलाकर के ऐसे लोगों को स्त्री को देने वाला संकेत लेकर के यह ग्रहण आ रहा है।
बिल्कुल।
इसी क्रम में अगर हम बात करते हैं कन्या राशि की, कन्या राशि का स्वामी होता है बुध। ग्रहण जब लगा होगा तो इस सूर्य ग्रहण के साथ साथ बुध भी उसी राशि पर बैठा होगा और कन्या राशि वाले जातकों के लिए यह ग्रहण दशम भाव में लगने के कारण शास्त्र अनुसार इनके लिए लाभ का योग बना हुआ, लेकिन कुछ राजकीय कामों में बाधा और पितृ सुख यानी पिता पक्ष से सुख की कुछ अल्पता अथवा पिता।
जी बिल्कुल, आसक्ति तो ऐसे में सतर्क रहना है। बाकी की 6 राशियों पर आचार्य पवन जी उसके बाद बात करेंगे और निदान भी आपसे जानेंगे जिनके लिए अच्छी नहीं है वो क्या निदान करें। आचार्य पद्मेश जी अब आपके पास आते हैं। ब्रेक के पहले जो चर्चा हुई वो अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की हुई, सुरक्षा की हुई, लेकिन इस वक्त जो चुनौती भारत के सामने है उसमें ये कहा जा रहा है कि जान भी बचे जहान भी बचे, और ज्योतिषियों ने और जो बातें कही, जैसा कि श्रुति जी ने कहा कि भूकंप जैसी चुनौतियां नॉर्थ ईस्ट में आ सकती हैं, तो ये चुनौतियां कौन से ग्रहों की मदद से दूर हो सकती हैं, दूर होंगी भी या नहीं होंगी?
चंद्रमा जनता का कारक ग्रह है और सत्ता का कारक ग्रह है शनि वृष लग्न में। चंद्रमा में शनि की अंतर है, परेशानियां 29 सितंबर तक जरूर रहेंगी क्योंकि शनि वक्री है और भारत की मूल कुंडली में शनि वक्री नहीं है, जिसके कारण से परेशानियां रहेंगी।
जी।
कहीं लेबर प्रॉब्लम होगी, कहीं स्वास्थ्य की प्रॉब्लम होगी, कहीं आर्थिक प्रॉब्लम होगी, कहीं राजनीतिक प्रॉब्लम होगी, कहीं अधिकारियों से प्रॉब्लम होगी। तो इस प्रकार की ये समस्याएं तो रहेंगी, लेकिन 29 सितंबर के बाद में जब शनि मार्गी हो जाएगा तो ये स्थिति, और फिर से बृहस्पति मकर में आ जाएगा 20 नवंबर को।
जी
मकर में जब बृहस्पति प्रवेश कर जाएगा तो शनि और बृहस्पति की भी युति अच्छी होगी क्योंकि भाग्य स्थान पर होगा और अपने से सप्तम होगा।
जी बिल्कुल, मतलब अभी चुनौतियां बनी रहेंगी, लेकिन यहाँ पर एक बहुत छोटे से ब्रेक का वक्त है।
सप्तम जो है रोजी रोटी का कर्क से सप्तम होगा, तो रोजी रोटी का कारक होगा।
ब्रेक से लौटेंगे तो जानेंगे कि कुंडली भारत की क्या कहती है, किन किन क्षेत्रों पर संकट ज्यादा है और धन भाव में जो मंगल बैठा है वो कितना मंगल भारत का करने वाला है। बहुत जल्दी हाजिर होते हैं।
असल में हमारा।